नमस्कार किसान भाइयों, Kissan kheti gyaan चैनल में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज की जानकारी बहुत ही अच्छी होगी और सभी किसान भाई ध्यान से सुनना और वीडियो को पूरी देखना, लाइक भी करना, कमेंट भी करना, शेयर भी करना। किसान भाइयों, आजकल आप देख सकते हैं कि कहीं आपको बोले, चैनल में भी देखा होगा आपने, वीडियो में भी देखा होगा कि बोला जाता है कि इन चीज़ों को आपस में मत मिलाएं, इसको अपनी फसल में मत डालें। तो उसी बारे में आपको मैं बताऊंगा। अरे भाई, क्यों मिलाएं हम? सबसे पहली बात तो यह है, हम मिलाएं ही क्यों, क्यों मिलाएं और क्यों हम अपनी फसल में डालें। तो किसान भाइयों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और चैनल को सब्सक्राइब तो आप करते हैं किसान भाइयों, वीडियो भी देखते हैं, लेकिन कई बार आप वीडियो देखकर निकल जाते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो अब आपको बोला जाता है किसान भाइयों, ये खाद आपस में ना मिलाएं, ये चीज़ें ना मिलाकर डालें अपनी गेहूं की फसल में, ये चीज़ें मिलाने से ये हो जाता है और ये मिलाने से ये हो जाता है। तो किसान भाइयों, सबसे पहले तो हमने अपनी फसल में क्या मिलाना है। किसान भाइयों, हमने सिर्फ अपनी गेहूं की फसल में सिर्फ़ और सिर्फ, मैंने और भी वीडियो बना रखी है, आप देख सकते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ आपने यूरिया का ही प्रयोग करना है। यूरिया के अलावा आपको किसी और चीज़ का अपने गेहूं की फसल में प्रयोग नहीं करना है। आपने जो भी आप प्रयोग करना है अपनी फसल में, वो आप अपनी ज़मीन में डालें नीचे, गेहूं की फसल बुआई से पहले। कुछ भी चाहे आप प्रयोग करना है, कुछ भी डालें आप ज़मीन में नीचे डालें और उसी से ही आपकी पैदावार बढ़ेगी, फसल की गुणवत्ता बढ़ेगी, दाना मजबूत होगा, वजनदार होगा। और कोई अन्य चीज़ें आप अपने गेहूं की फसल में मत डालें, सिर्फ यूरिया का ही प्रयोग करें, क्योंकि ठंड के मौसम में कोई भी चीज़ है जो है पानी में घुलनशील नहीं है, पानी में घुलती नहीं है, ठंडा मौसम होता है, तो जिससे हमारी फसल में वो मिट्टी के ऊपर ही पड़ा रह जाता है और फसल में पूरा घुल नहीं पाता है। तो उसके बारे में जो मैं आपको बताया है, कुछ भी नहीं मिलाना है, सिर्फ यूरिया का प्रयोग करना है। आप किसी अन्य वीडियो देखकर कुछ भी बहकावे में ना आए, इन चीज़ों को मत मिलाएं। देखिए, ये सब चीज़ें मिल के भी आती हैं और हम उसका प्रयोग भी करते हैं। तो हमने कुछ भी नहीं मिलाना है, किसी की बातों में नहीं आना है, सिर्फ और सिर्फ यूरिया का प्रयोग करें, फसल हरी भरी रहेगी। आप मिट्टी में जो मर्जी नीचे बुआई से पहले डाल सकते हैं, जिसका परिणाम हमें मिलेगा, रिजल्ट मिलेगा। तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। धन्यवाद किसान भाइयों।